प्रिजन शब्द है ये कहां से आया इसकी उत्पत्ति कहां से हुई और इसका प्रचार प्रचार कहां से हुआ वो बताएं प्रिजन शब्द कोई ठीक शब्द नहीं है क्योंकि जो लोग हमारा भला नहीं सोच सकते जिने हम आँख में कंकर की तरह खटकते हैं उन लोगों ने ये नाम दिया है और वो जो नाम देते हैं वो बड़े अजीब अपमानित करने वाले नाम होते हैं और सम्मान का वो लोरा पीटते हैं ये शब्द हरीजन शब्द अगर आप डिक्शने में देखेंगे तो इसका मतलब बंदर भी होता है इसका मतलब जो आदमी के उलाद नहीं हो हरी की उलाद है यानि कि बगर माबाप की उलाद है तो ये अपमान जनक इसका आशे है तो हम लोगों को अपमान के नाम पर अपमानित करने का काम किया और यदि ये नाम सम्मान जनक होता तो बाबा साब जैसे परखर बुद्धिवादी विद्वान इसका विरोधना करते जब बाबा साब डांक नम बेटकर बंबे की लेजिसलेटिव में विदी परिशत में थे तो वहाँ पर भी विरोध किया था आरार बोले ने भी विरोध किया था दिल्ली की पार्लेमेंट में दादा साब गायक वाड़ ने मनुस्मिर्थी जलाई और इस शब्द का भी विरोध किया और शायद आपको पता होगा कि दिल्ली में एक बहुत बड़े एक्टिविस्ट हैं आर्टिय अब तो आटियाई की धार खतम कर दी गई है उन्होंने अपने बलपूदे पर सरकार से लड़कर ये जो शब्द है हरिजन शब्द इसको अन पार्लिमेंटरी डिकलेर कराया यानि के गैर कानूनी अब इसका सरकारी इस तर पर परियोग हो नहीं सकता परियोग होगा तो वो दंडे का भागी होगा ये हरिजन शब्द का ओपरेशन है हमें इन लोगों ने हमेशा हमारे साथ क्या छल किया है जैसे हमारे महा पुरुशु हैं महा मना जोतिबा फूले उनको इन्होंने एक बार सम्मानित किया तो सम्मानित करने में उनको क्या नाम दिया इन्होंने महात्मा यानि जो व्यत्मी आत्मा का विरोध करता था उस जी को महात्मा कह दिया जैसे बुद्ध को महात्मा कह दिया बुद्ध से बड़ा कोई अनात्मवादी नहीं हुआ इसी परकार से महाराज जो अपने महामना जोतिवा फूले थे उन्होंने आत्मा का और परमात्मा का दोनों को खंडन किया बलकि उन्होंने आत्मा परमात्मा के सम्मद में एक पैरलल नाम दिया जिसका जो है निर्मीक, निर्मीक का मतलब जिसने हम सब को बनाया है, उनकी अलगा अवधार नाती, उन्होंने महात्मा नाम दे करके महात्मा फूले लोग लिखने लगे, वो एक जमाना था, सड्यंतरों को हम लोग पहचान नहीं पाते थे, आज हरे घांस के हरे सांपों को पहचानने का काम बहुत तेजी से चल रहा है, हमारे लोग उस पर नजर रखते हैं, एक तो उन्होंने महात्मा कहके सम्मानित कर दिया, दूसरे तरफ अपनी बेकार की संस्किर्ती है, हमारे जोतिवा पर थोप दी, तो हमें बड़ा सावधान रहना है, यह जो शब्द हरी के जन है, तो आप किसके जन हो, तो वो यह नहीं बताते हैं, क्या आप हरी के जन नहीं हो, तो किसी शैतान के जन हो, नहीं, वो बात नहीं कहेंगे, मगर शब्द थोपते हैं, और सारा का सारा मीडिया उनका इंतियार करता रहता है, कब हमारे महापुरुष, हमारे कोई ने हमने कार्टून बनाया था, गांदी जी कह रहे हैं अपने लोगों को, अरे इनकी क्या भलाई करनी है, इनका क्या कल्यान करना है, इनका आप हरिजन शब्द कह करके पकारना शुरू कर दो ये तो उसी में खुश हो जाएंगी, हो गया कल्यान, तो ये सारी की सारी बातें, धो मुई करूप से विरोध करते हैं, और अब तो कानूनी तोर पर ये अन-पार्लेमेंटरी शब्द डिकलियर्ड है, यानि कि इसको गाली मान लिया गया है, इसको आप पार्लेमेंट में या पार्लेमेंट के किसी भी रिकॉर्ड बे इस्तिबाल कर नहीं सकते, ये इस बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी, आपने इस योग्य समझा के हम कुछ बता पाएं, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूरे, ताकि सभी लेटेस्ट खबरे सकें आपके सबसे पहले